हेलो एवरीवन, मैं विजय कुमार स्वागत करता हूं एक बार फिर आपका W3era YouTube channel पर, जिसके अंदर हम web development कोर्स के अंदर PHP की सीरीज को देख रहे थे, जिसमें आज हम पढ़ेंगे assignment operators के बारे में। तो चलिए स्टार्ट करते हैं आज का ये video. Assignment operator, last video में हमने देखा था अर्थमेटिक ऑपरेटर के बारे में। तो सबसे पहले हमने समझा था कि ऑपरेटर होते क्या हैं और ये कैसे PHP के अंदर वर्क करते हैं। और उसमें हमने देखा था लास्ट वीडियो में अर्थमेटिक operators, सिंपल operators थे, जिसमें हमने प्लस को देखा, माइनस को देखा, मल्टीप्लाई को देखा, डिवाइड को देखा और मॉड्यूलस को देखा। और उसके साथ साथ हमने प्लस प्लस यानी इंक्रीमेंट ऑपरेटर को देखा और माइनस माइनस यानी डिक्रीमेंट ऑपरेटर को देखा। आज का जो वीडियो होगा उसमें हम assignment operator के बारे में पढ़ेंगे। Assignment operator सेम वैसे ही है जैसे हमने कल अर्थमेटिक पढ़े थे, थोड़ा सा इसमें डिफरेंस है। वो क्या होता है कि जो अर्थमेटिक ऑपरेटर है उनको ही शॉर्ट कर दिया गया है, एक शॉर्टकट बना दिया गया है उसका। तो कैसे इनको यूज करते हैं और कैसे इनका क्या सिंटैक्स होता है, तो चलिए देखते हैं इसको एक बार फिर। तो हमारा टॉपिक है PHP operators के अंदर assignment operator. लास्ट वीडियो में हमने देखा था यहाँ पर अर्थमेटिक ऑपरेटर, हमने इसको हमने पूरा कर लिया था, इसके बारे में हमने समझ लिया था कि ये क्या होते हैं और किस तरीके से वर्क करते हैं। आज हम पढ़ेंगे सेकंड जो है assignment operator. ठीक है, अब ये कैसे काम करेंगे इसको देखते हैं। पहले तो देखते हैं कि ये होते कौन-कौन से हैं। तो फिर चलते हैं एक बार फिर अपन इस स्लाइड के अंदर assignment operators. तो सबसे पहले देखते हैं कि ये कौन-कौन से होते हैं। तो पहला है हमारा इज इक्वल टू, यानी इज इक्वल टू, यानी इसको कैसे यूज करेंगे। जब भी हम किसी वेरिएबल के अंदर वैल्यू को असाइन करते हैं, जैसे हमने कोई वेरिएबल बनाया, वेरिएबल डॉलर एक्स, और उसके अंदर हमें कोई वैल्यू असाइन करनी है, तो हम क्या करेंगे, उसके अंदर इज इक्वल टू का ऑपरेटर यूज करेंगे। और इसको हम ऐसे ही डिफाइन करते हैं, ये इस तरीके से कि कोई एक्स है और वो बराबर वाई के है, यानी इज इक्वल टू है वाई के। अब वो किसी वैल्यू के इक्वल भी हो सकता है या एक वेरिएबल दूसरे वेरिएबल के इक्वल भी हो सकता है। तो इससे क्या होगा, y की वैल्यू x के अंदर आ जाएगी। और PHP के अंदर इसको कैसे डिफाइन करते हैं, dollar x is equal to dollar y. ठीक है, दूसरा है हमारा प्लस इक्वल टू, ये था इक्वल टू और उसके बाद प्लस इक्वल टू। तो ये कैसे काम करता है, इसका मीनिंग क्या होता है प्लस इक्वल टू का। अगर मान लीजिए कोई डॉलर एक्स है और डॉलर वाई दो वेरिएबल है और उनके बीच में प्लस इक्वल टू का ऑपरेटर लगा हुआ है, तो वो क्या काम करता है कि जैसे एक्स को इक्वल करता है किसके, एक्स प्लस वाई के, ठीक है, x की वैल्यू के x की वैल्यू को चेंज कर देता है। क्या करता है, x की जो पहले से वैल्यू थी उसमें प्लस कर देता है y की वैल्यू को। नेक्स्ट है हमारा minus equal to, minus equal to, जैसे प्लस इक्वल टू काम कर रहा था वैसे ही माइनस इक्वल टू काम करेगा। प्लस इक्वल टू क्या कर रहा था कि x की जो पहले वैल्यू थी उसके अंदर y की वैल्यू असाइन कर रहा था, तो यहां पर माइनस इक्वल टू क्या करेगा, x की जो पहले वैल्यू है उसमें से y की वैल्यू को माइनस करेगा। तो इसका सिंटेक्स क्या होता है, यानी अगर हम इसको समझे ये कैसे वर्क करता है, x equal to x minus y, ठीक है। और इसके अंदर इसको लगाते कैसे PHP के अंदर, इस तरीके से dollar x minus equal to dollar y. Next है स्टार इक्वल टू, यानी मल्टीप्लाई करना है और फिर उसके इक्वल कर देना है। तो अगर इस तरीके से PHP के अंदर सिंटेक्स लगा हुआ है dollar x is equal to dollar y, यानी dollar x star equal to dollar y, तो ये कैसे काम करेगा, x की वैल्यू के अंदर असाइन करेगा x की वैल्यू इंटू y की वैल्यू, ठीक है। नेक्स्ट देखते हैं divide equal to. Divide equal to को कैसे डिफाइन करेंगे PHP के अंदर, dollar x divide equal to dollar y. इसका मतलब क्या होगा, डॉलर एक्स की value is equal to x को डिवाइड करके, जो x को y से डिवाइड करेंगे जो वैल्यू आएगी वो x के अंदर आ जाएगी। उसके बाद है मॉडुलस इक्वल टू या परसेंटेज इक्वल टू बोलते हैं इसको। और ये कैसे काम करता है, पहले तो ये डिफाइन कैसे होता है PHP के अंदर, dollar x modulus equal to dollar y. और ये काम कैसे करेगा, x के अंदर वैल्यू को असाइन करेगा, किसकी कौन सी क्या वैल्यू असाइन करेगा, dollar x modulus dollar y, ठीक है। अब ये कैसे काम करते हैं एक बार इनको हम देखते हैं। तो चलिए देखते हैं असाइनमेंट ऑपरेटर एक एक करके। पहला जो हमारा ऑपरेटर है असाइनमेंट का वो है इक्वल टू। तो इक्वल टू कैसे काम करता है, इसको हम यूज कैसे करते हैं वो देखेंगे। जैसे हमने क्या किया, एक वेरिएबल डिफाइन किया डॉलर एक्स, और अब हमें क्या करना है, डिफाइन तो हो गया, इसके अंदर वैल्यू को असाइन करना है, यानी इसके अंदर वैल्यू को स्टोर कराना है। तो स्टोर कराने के लिए हम क्या करते हैं, इक्वल टू का यूज करते हैं। ये हमने वेरिएबल लिया और ये हमने ऑपरेटर यूज किया इक्वल टू, ठीक है। और इसके अंदर हमने वैल्यू पास कर दी फाइव। तो होगा क्या, डॉलर एक्स की वैल्यू क्या हो जाएगी, फाइव हो जाएगी, यानी डॉलर एक्स जो वेरिएबल है उसको फाइव जो है असाइन हो जाएगा। तो इस तरीके से ये असाइनमेंट ऑपरेटर यानी इक्वल टू वाला काम करता है। जब भी हम इको कराएंगे किसको, डॉलर एक्स को, तो इसका आउटपुट क्या आएगा, इसका आउटपुट जो अपने इसको वैल्यू असाइन की है इक्वल टू के बाद जो वैल्यू लिखी है हमने इसके अंदर, वो इसकी वैल्यू हो जाएगी। तो इसका आउटपुट आ जाएगा यहाँ पर फाइव। सिंपल है, हमने पहले भी यूज किया था जब हमने variables को पढ़ा था, और वही है यहाँ पर इक्वल टू का। दूसरा देखते हैं इसके बाद हम, दूसरा जो हमारा असाइनमेंट ऑपरेटर है वो है प्लस इक्वल टू। ठीक है, ये कैसे काम करता है, अब मान लीजिए हमारे पास दो वेरिएबल है, dollar x is equal to five, dollar y is equal to three, और हमें प्लस इक्वल टू यूज करना है, और वो प्लस इक्वल टू कैसे वर्क करता है वो भी हम देखेंगे। तो हमने क्या किया, डॉलर एक्स के अंदर प्लस इक्वल टू वाई कर दिया, डॉलर वाई कर दिया। इससे होगा क्या, एक्स को एक नई वैल्यू असाइन होगी, और वो नई वैल्यू क्या होगी, एक्स की जो पहले से वैल्यू है यानी जो फाइव है उसमें वाई की वैल्यू प्लस होकर उसको एक्स को असाइन हो जाएगी। तो कैसे काम करेगा, अगर हम इसको इको कराएं, इको डॉलर एक्स, तो रफली पहले हम इसको देखते हैं कि इसका ये वर्क कैसे करता है और आउटपुट हम बाद में देखते हैं। तो dollar x plus equal to dollar Y, ठीक है, ये हमारा ऑपरेटर है, ये हमारा वेरिएबल है डॉलर एक्स और डॉलर वाई, और प्लस इक्वल टू हमारे ऑपरेटर है। अब ये कैसे काम करेंगे, डॉलर एक्स के व-, को वैल्यू असाइन होगी क्योंकि असाइनमेंट ऑपरेटर है, लेफ्ट साइड में जो भी होगा उसको वैल्यू असाइन होती है। तो डॉलर एक्स में वैल्यू असाइन होगी, क्या असाइन होगी, असाइन होगी तो हम equal to variable, uh, operator use करेंगे, और क्या वैल्यू असाइन होगी उसको देखें तो डॉलर एक्स की जो पहले से वैल्यू थी, ठीक है, उसके अंदर प्लस और आ जाएगा, प्लस डॉलर वाई की वैल्यू जो राइट हैंड साइड के अंदर है। तो यहां पर क्या होगा, डॉलर एक्स की value equal to dollar x की वैल्यू कितनी है, फाइव है, और प्लस डॉलर वाई की वैल्यू कितनी है, थ्री है। तो डॉलर एक्स की वैल्यू अब क्या हो जाएगी, एट हो जाएगी। और इसी तरीके से ये आउटपुट देगा, क्योंकि हमने इतना बड़ा कोड नहीं लिखा है, हमने शॉर्ट में ये लाइन लिखी है एक, dollar x plus equal to dollar Y, तो इसकी कैलकुलेशन ये होती है, और इसका जो आंसर होगा वो क्या होगा, अब एट होगा। किसका होगा? डॉलर एक्स की वैल्यू पहले फाइव थी, अब उसके अंदर वैल्यू चेंज हो गई, दूसरी नई वैल्यू असाइन हो गई, और वो कौन सी वैल्यू असाइन हो गई? पहले जो फाइव था उसमें प्लस थ्री और ऐड हो गया और मिलकर आठ हो गए, तो ये एट जो है इसकी नई वैल्यू हो गई। अब दूसरा देखते हैं इसके अंदर, third third one is minus equal to, ठीक है, ये ऑपरेटर है हमारा माइनस इक्वल टू। अब ये कैसे काम करेगा? एज it is जैसे प्लस का किया था वैसे ही ये वाला काम करेगा। हमने एक वेरिएबल लिया डॉलर एक्स, उसके अंदर वैल्यू पास की फाइव, दूसरा वेरिएबल लिया डॉलर वाई और इसके अंदर वैल्यू पास की थ्री, और हमने क्या किया, डॉलर एक्स को माइनस इक्वल टू और फिर dollar Y. Left hand side में डॉलर एक्स है तो डॉलर एक्स में नई वैल्यू असाइन होगी, राइट हैंड साइड में डॉलर वाई है तो वाई की वैल्यू एक्स के अंदर असाइन होगी। कैसे? जो कि एक्स की वैल्यू पहले है उसमें से माइनस होके। तो इसको अगर हम इको कराएंगे डॉलर एक्स को तो क्या आउटपुट आएगा, देखिए एक बार कैलकुलेशन करके हम, dollar x minus equal to dollar Y, ठीक है, और डॉलर एक्स में वैल्यू असाइन होगी क्योंकि लेफ्ट हैंड साइड में है ये, तो असाइन कैसे करते हैं, इक्वल टू से, और उसके बाद डॉलर एक्स की जो पहले से वैल्यू थी उसमें से डॉलर वाई की वैल्यू जो है वो माइनस हो जाएगी और फिर जो बचेगा वो डॉलर एक्स में असाइन होगा। तो डॉलर एक्स डॉलर एक्स की वैल्यू फाइव है माइनस डॉलर वाई की वैल्यू थ्री है और फाइव में से थ्री चला जाएगा तो डॉलर एक्स की नई वैल्यू हो जाएगी टू, ठीक है। तो इतना बड़ा कैलकुलेशन ना लिखने की जगह हम एक लाइन लिख देते हैं PHP के अंदर dollar x minus equal to dollar Y. तो ये हमें क्या आउटपुट देगा, टू देगा। और कैसे देगा वो मैंने आपको बता दिया इधर। फिर भी डॉलर एक्स के अंदर नई वैल्यू असाइन होगी, डॉलर एक्स की जो पहले वाली वैल्यू है उसमें से राइट हैंड साइड में डॉलर वाई है तो उसको माइनस करके, ठीक है। नेक्स्ट देखते हैं हम, फोर्थ है हमारा स्टार इक्वल टू, यानी मल्टीप्लाई करना है और उसके बाद हमें उसमें नई वैल्यू असाइन करनी है। तो इसको भी यूज करते हैं प्लस की तरह, dollar x is equal to five, dollar y is equal to three. Syntax लिखते हैं dollar x star equal to dollar Y, ठीक है। और जब भी इसको इको कराएंगे इको डॉलर एक्स को, तो क्या कैलकुलेशन होगी इसको भी देख लेते हैं एक बार अपन। तो dollar x star equal to dollar Y, यानी एक्स के अंदर वैल्यू असाइन होगी। कौन सी वैल्यू असाइन होगी? Dollar x is equal to dollar x की जो पहले वाली वैल्यू है उसमें स्टार ऑपरेटर को यूज करके वाई के साथ। तो डॉलर एक्स की जो वैल्यू है पहले वाली, उसके अंदर डॉलर वाई के साथ हम स्टार ऑपरेटर यूज करेंगे। तो डॉलर एक्स की वैल्यू क्या हो जाएगी अब, dollar x is equal to dollar x की वैल्यू फाइव है, इनके बीच में स्टार लग जाएगा और वाई की वैल्यू थ्री है, तो फाइव इंटू थ्री यानी फिफ्टीन। तो डॉलर एक्स की नई वैल्यू क्या हो जाएगी, नई वैल्यू इसमें क्या असाइन होगी, तो डॉलर एक्स की नई वैल्यू होगी फिफ्टीन। वाई की वैल्यू को कोई फर्क नहीं पड़ेगा, यहाँ पर सिर्फ एक्स की वैल्यू चेंज हो रही है, यानी एक्स में एक नई वैल्यू असाइन हो रही है, इसीलिए ही इनको बोलते हैं assignment operators. नेक्स्ट देखते हैं इसके बाद fifth is divide equal to. अब ये कैसे काम करता है, वही हमने डॉलर एक्स डिफाइन किया, उसके अंदर वैल्यू डाल दी फाइव, डॉलर वाई डिफाइन किया, उसके अंदर वैल्यू डाल दी थ्री, और सिंटैक्स लिखा हमने dollar x divide equal to dollar Y. ठीक है, अब हम इसको क्या करेंगे, इको करा के देखेंगे और आउटपुट को चेक करेंगे। तो इको कराएंगे इसको डॉलर एक्स को, तो क्या इसमें कैलकुलेशन होगी, क्या वैल्यू आएगी, एक्स की वैल्यू चेंज होगी, एक्स में नई वैल्यू आएगी, कैसे आएगी, dollar x divide equal to dollar Y, dollar x is equal to, क्योंकि नई वैल्यू असाइन होगी इसमें, और इसकी जो पहले वाली वैल्यू थी डॉलर एक्स वो डिवाइड होगी डॉलर वाई से, तो क्या आएगी डॉलर एक्स की वैल्यू, जो इसकी वैल्यू है फाइव है और फाइव डिवाइड होगा थ्री से। ठीक है, और इसकी जो डिवाइड करेंगे तो जो आउटपुट आएगा वो आएगा अराउंड वन पॉइंट सिक्स के समथिंग। तो ये हमारी जो नई वैल्यू होगी, ये किसकी वैल्यू होगी? डॉलर एक्स की। ठीक है? तो यहाँ पर जो आउटपुट आएगा, जो हमने इको कराया है, इसका आउटपुट आएगा 1.6 इस तरीके से जो भी वैल्यू डिवाइड होने पर जो आउटपुट आएगा, वो वैल्यू आएगी। तो इतना बड़ा कोड ना लिखने की वजह से हम क्या करते हैं, शॉर्ट में असाइनमेंट ऑपरेटर यूज करते हैं और एक लाइन में ही हमारा ये काम हो जाता है। ठीक है, नेक्स्ट देखते हैं इसके बाद। नेक्स्ट है हमारा तो मॉडुलस इक्वल टू। ठीक है, अब ये कैसे काम करता है इसको देखते हैं। Dollar x is equal to five, dollar y is equal to three. ठीक है, और डॉलर एक्स की वैल्यू को हम रीअसाइन कर रहे हैं modulus equal to dollar Y के साथ। और इसमें क्या होता है, इसमें अगर डिवाइड करने पे जो भी रिमाइंडर बचता है वो उसको असाइन हो जाती है। तो कैसे इसको यूज करते हैं, एक बार इको लिख देता हूं मैं, इको डॉलर एक्स। ठीक है, और इसके अंदर कैसे ये वर्क करेगा, dollar x modulus equal to dollar y, dollar x equal to dollar x modulus dollar y. ठीक है, यानी x को y से डिवाइड करना है, फिर जो भी रिमाइंडर बचेगा वो x को असाइन हो जाएगा। तो मॉड्यूलर का मतलब ही यही होता है, जो भी अपने पास रिमाइंडर बचता है वही होता है। तो डॉलर एक्स की वैल्यू इज इक्वल टू, अगर हम फाइव को थ्री से डिवाइड करेंगे तो एक बार तो कंप्लीट चला जाएगा, फिर हमारे पास टू बचेगा, तो वो वैल्यू किसको असाइन हो जाएगी, एक्स को असाइन हो जाएगी। तो इसका अगर हम मॉडुलस निकालते हैं तो इस तरीके से आता है आंसर। और अब इसको हमने क्या कर दिया, असाइनमेंट ऑपरेटर में यूज किया, जिसमें x की नई, x को एक नई वैल्यू असाइन हो जाएगी। तो जब भी हम x को इको कराएंगे, अब x की वैल्यू फाइव ना रह करके क्या हो जाएगी, टू हो जाएगी। और वो कैसे होगी, क्योंकि हमने modulus equal to dollar Y किया है और y की वैल्यू थ्री है, तो फाइव को थ्री से डिवाइड किया और रिमाइंडर बचा हमारे पास टू, और वो टू वैल्यू x के अंदर असाइन हो जाएगी। तो ये थे हमारे असाइनमेंट ऑपरेटर। एक हमने पढ़ा था स्टार स्टार, उसे भी हम यूज कर सकते हैं यहाँ पर। इसका आप खुद करेंगे कि स्टार स्टार इक्वल टू, अब ये कैसे काम करेगा, एक कोई वेरिएबल लिया हमने डॉलर एक्स और स्टार लगाया, डबल स्टार और इक्वल टू डॉलर वाई। तो ये कैसे होगा, कैसे वर्क करेगा, ये आप एक बार करके देखिए और सेम इसी तरीके से इसको यूज करेंगे और ऐसे ही ये वर्क करेगा। स्टार स्टार हम जानते हैं एक्सपोनेंशियल होता है, पावर बन जाती है, तो पावर बन के वो एक्स के अंदर वैल्यू असाइन हो जाएगी। तो आज हमने देखा असाइनमेंट ऑपरेटर के बारे में जो कि रिलेटेड थे हमारे अर्थमेटिक ऑपरेटर से, कैसे प्लस माइनस स्टार डिवाइड और मॉड्यूलस ये सब काम आए थे हमारे असाइनमेंट के अंदर भी। तो आज की वीडियो में इतना ही। इसी तरीके की और वीडियोस को देखने के लिए प्लीज लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करें हमारे W3Era यूट्यूब चैनल को। Thank you.